ओके फ्रेंड्स, तो samsung ने F54 5G smartphone के लिए जून 2024 की लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट जो है वो रिलीज़ कर दी है। तो आज के इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं इस अपडेट के बारे में, क्या कुछ इंप्रूवमेंट्स और फीचर्स के साथ अपडेट को रिलीज़ किया गया है, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। बाकी वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि samsung ने F54 5G smartphone के लिए न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट जो है वो रिलीज़ कर दिया है, जिसका अपडेट फाइल 265.30 MB की दी गई है। 1 मई 2024 का सिक्योरिटी पैच इंक्लूड किया गया है। वहीं पर यह अपडेट जो है वो इंडिया में ऑफिशियली रिलीज़ किया गया है। बाकी फ्रेंड्स, बात करें इस अपडेट के चेंजेस एंड इंप्रूवमेंट्स के बारे में, तो देखिए यहाँ पे इसमें कोई भी मेजर चेंजेस नहीं की गई है। सिक्योरिटी पैच को इम्प्रूव किया गया है, डिवाइस के स्टेबिलिटी को इम्प्रूव की गई है, डिवाइस के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव की गई है, Bug's Fix किए गए हैं और नए पुराने फीचर्स को इन्हेंस करने की कोशिश की गई है। देखिए 1.6.1 आने के बाद हमारे स्मार्टफोन के अंदर जो है ना वो कुछ प्रॉब्लम फेस करने को पड़ रही थी, जैसे कि heating issue, application crashing issue, फिर से कुछ लोगों का फ़ोन ऑटो रीस्टार्ट हो जा रहा था, स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम, तो ऐसे कुछ प्रॉब्लम फेस करने को पड़ रही थी। तो उसे जो है वो इस अपडेट में काफ़ी हद तक फिक्स किया गया है, स्टेबल बनाया गया है। तो अगर आपके पास F54 5G smartphone है तो आप लोग अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर अपडेट ऐप में चेकआउट कीजिए, अपडेट आ चुकी होगी, काफ़ी अच्छी अपडेट है, अपडेट ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। और जिन भी यूज़र्स को अभी तक अपडेट नहीं मिली है उन्हें जो है वो 3 से 4 दिनों के अंदर अंदर ये अपडेट जो है वो मिल जाएगी। तो आज के इस नई वीडियो में यही कुछ इन्फॉर्मेशन थी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।